हेलो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कहानी मकारी की सजा एक समय की बात है कि एक चीनी का व्यपारी था व्यपारी प्राए गधे पर चीनी लाद कर एक स्थान से दूसरे स्थान तक लाता और ले जाता था रास्ते में एक नदी थी एक दिन की बात है गधा थका हुआ था उस पर उस दिन भार कुछ जादा था नदी पार करते समय गधे का पैर फिसल गया कुछ समय तक चीनी की बोरियां पानी में पड़ी रही गधे को पानी से बाहर निकाल कर जब उस पर पुने चीनी ला दी गई तो उसका भार कम था गधा बड़ा प्रसन हुआ अब गधा प्रतेक दिन उसी प्रकार नदी में गिरने लगा इससे मालिक बड़ा परिशान हुआ एक दिन उसने अपने सभी दुष्ट मित्रों एवं संगी साथियों से परामर्ष लिया उसके साथी गधे की चाल समझ गए उन्होंने उपाय बताया कि क्यों ना गधे को एक बार सीधा किया जाए और उस पर चिनी की जगे फोम के गठर लाद दिये जाए अब गधे पर फोम लाद दी गई इस बार फोम का भार कम था गधा मन ही मन बड़ा प्रसन था लेकिन प्रतेक दिन की तरह गधा जब नदी पार करने लगा तो नदी में गिर गया आज उसे वैसे ही पड़ा रहने दिया गया ताकि फोम अच्छी तरह पानी सोख ले और उसका वजन बढ़ जाए बहुत देर तक पानी में रहने के बाद गधे को ठंड लगी वीवर शोकर वैस्वयम पानी से बाहर निकलने की कोशिश करने लगा लेकिन अब उसका भार बहुत बढ़ चुका था गधा उठना तो चाहता था पर उठना सका व्यपारी को भी उसे पानी से बाहर लाने में कठिनाई हुई अंत में किसी चलते राही की सहता से वह गधे को पानी से बाहर निकाल पाया गधे ने मैसूस किया कि उसका भार हलका होने के सान पर बहुत ज़्यादा भारी है उसे चलने में बहुत परिशानी का सामना करना पड़ रहा है और उपर से भार गधा जैसे तैसे घर पहुचा और इसके बाद गधा कभी भी पानी में नहीं गिरा इससे हमें शिक्षा मिलती है कि हमें दूसरों के साथ कपट नहीं करना चाहिए थैंक यू पर वाचिंग प्लीस लाइक शेयर और सब्सक्राइब मैं चैनल